सभी शादीशुदा लोग चाहते हैं कि उनकी मैरिड लाइफ में खुशियां हमेशा बनी रहें, कभी कमी नहीं हो। लेकिन कई बार ऐसा लगने लगता है कि आप जल्दी थक जाते हैं या बहुत कम टाइम में ही नीचे के अंग में कमजोरी आने लग जाती है और समझ में नहीं आता कि ऐसे में करें क्या। तो आज का ये जबरदस्त नुस्खा आपकी ये समस्या हमेशा के लिए खत्म कर देगा। आज के इस कमाल नुस्खे के लिए सबसे पहली चीज हम लेंगे हरी इलायची। ये जो हरी इलायची होती है ये पुरुषों में कामेच्छा बढ़ाने और नपुंसकता दूर करने के लिए बहुत ही कमाल की औषधि ayurveda में मानी गई है। ये तन मन दोनों को एनर्जी से भर कर नीरसता दूर करती है और प्यार के उन पलों की खुशी को बढ़ाती है। लेनी कितनी है ये हरी इलायची आपको? पाँच छह हरी इलायची ले लेनी है और इनका छिलका छीलकर हटा देना है। इलायची के केवल दाने ही नुस्खे में काम में लेने हैं। इलायची के दाने आप खरल या कुंडी वगैरह में डाल लीजिए और इनको कूट लीजिए। आसानी से कूट जाते हैं ये। इनको कूट कर पाउडर बना लीजिए। ये देखिए, एकदम खुशबूदार बढ़िया पाउडर हरी इलायची का बन गया है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sonia goyal और ekunji चैनल पर आपका स्वागत करती हूं। इलायची के बाद दूसरी चीज इस दमदार नुस्खे के लिए लेंगे खजूर। सर्दी में खजूर और गर्मी में आप खजूर की जगह छुआरे ले सकते हैं। ये जो खजूर होता है ये दो काम करता है। एक तो ये खजूर शरीर में शुक्राणुओं की क्वालिटी को अच्छा करता है, वीर्य को गाढ़ा करता है। दूसरा ये शरीर में हर तरह की कमजोरी को दूर करके बल देता है, ताकत देता है। और ये सारे काम ये नेचुरली करता है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होते इसके। जीवन भर के लिए नीचे के अंग की ताकत को बढ़ा देता है। अब ये जो खजूर है इनका क्या करना है, दो खजूर लेकर आप इनको धो लीजिए और फिर धोने के बाद इनको रफली लंबे टुकड़ों में काट लीजिए। खजूर के बीज काम में नहीं लेने हैं, इसलिए आप बाजार से बिना बीज वाले खजूर लाकर भी यूज कर सकते हैं। तो ये हमने काट लिए हैं खजूर। इस पावरफुल नुस्खे को बनाने के लिए अगली चीज लेंगे लौंग। आप देख सकते हैं पुरुषों के लिए लौंग को ayurveda में कितना पावरफुल बताया गया है। साफ लिखा हुआ है कि लौंग थकान नहीं होने देती, जिससे बहुत लंबे समय तक भी आप एक्टिव बने रहते हैं और उन पलों को पूरा एंजॉय कर पाते हैं। तो ये जो लौंग है इसका आपको क्या करना है, पंद्रह बीस लौंग को किसी खरल या कुंडी वगैरह में डाल लेना है और इनको अच्छी तरह से कूट लेना है। आप चाहें तो मिक्सी में भी इनको पीस सकते हैं, लेकिन फिर लौंग में वो गुण नहीं रहेंगे जो कूटने पर भी बने रहते हैं। इसलिए हम कोई भी नुस्खा बनाते टाइम कोशिश यही करते हैं कि जहां तक पॉसिबल हो चीजों को कूट कर ही काम में ले। तो ये हमारा लौंग का पाउडर बनकर तैयार हो गया है। एक चीज और जो लेनी है नुस्खे के लिए वो है ये गुलकंद। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं स्क्रीनशॉट जिसमें लिखा हुआ है कि ayurveda के अनुसार गुलाब की पत्तियों से बना ये गुलकंद हार्डनेस बनाए रखने के लिए और देर तक टिके रहने के लिए कमाल की औषधि है। अब आपको लेना है पान का पत्ता। आपके यहाँ जो भी पान का पत्ता मिलता है आप वो ले लीजिए। इसको अच्छी तरह से धो लीजिए। अब ये जो पान का पत्ता है इस पर हम डालेंगे खजूर के ये टुकड़े। दो खजूर हमने लिए थे, इनके पीसेस हम डाल लेंगे पान के पत्ते पर। इलायची का पाउडर जो हमने शुरू में बनाया था वो भी हम डालेंगे दो तीन चुटकी भरकर।
बहुत डिलीशियस और बहुत पावरफुल रेमेडी बनने वाली है। साथ ही जो लौंग का पाउडर हमने बनाया था वो भी हम दो चुटकी भरकर डाल लेंगे। ये करीब दो लौंग का पाउडर है अंदाजे से। और अब इस पर डाल लेंगे दिल खुश कर देने वाला गुलकंद, एक पूरी चम्मच भरकर डाल लेंगे। अब क्या करना है, इसको फोल्ड कर लीजिए। जैसा भी आपसे होता है वैसा ही फोल्ड कर लीजिए। ये पान आपका बनकर तैयार हो गया है। आपकी मैरिड लाइफ को हैप्पी बना देने वाला ये एक पान इस तरह बनाकर आपको रात को खाना खाने के बाद खा लेना है। जब आप सोने जाएंगे तब तक ये अपना असर दिखाना शुरू कर देगा। अगर आप ये पान सात दिन रोजाना रात को इस तरह खा लेंगे तो आप खुद कहेंगे कि वाह, क्या रेमेडी बताई है, मैरिड लाइफ में फिर से हैप्पीनेस आ गई है। तो आप ये पान खाइए और मैरिड लाइफ एंजॉय कीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।